हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो हम लोग आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका Class 8 का जो है आपका एनसीईआरटी की बुक हो गई, CBSE के जो बच्चे हो गए उनके लिए, या आपको बिहार बोर्ड के जो बच्चे हो गए, या अदर कोई भी बोर्ड है, वो अगर कंसेप्ट को सीखना चाहते हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपके यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं या एसएससी की कर रहे हैं या एनडीए की कर रहे हैं, सीडीएस की कर रहे हैं, तो आप हमारे इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसमें आपको मैं आपको अच्छे तरीके से मदद करूंगा, ठीक है। और कंसेप्ट को सही तरीके से समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, खास करके जो यूपीएससी एग्ज़ाम कंडक्ट करता है या पीएससी जब एग्ज़ाम कंडक्ट करता है तो वहाँ कंसेप्ट की वैल्यू होती है, ठीक है। तो उसको बहुत ही माइन्यूट वे में हम सिखाते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके अलावा जो है सो आप नोटिफिकेशन का बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी हमारी लेक्चर आती है तब तक आपको सही तरीके से पहुंच पाए, ठीक है। तो हम लोग अब शुरू करने जा रहे हैं आपका सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ का तीसरा पार्ट जो है, जो Class 8 का है, सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ का जो तीसरा पार्ट है, ठीक है, यह जो है सो आपको Class 8 का है, ठीक है। तो एक्चुअल में जो हम लोग का मेन मोटो रहता है कि हम लोग जो है सो यूपीएससी और स्टेट पीएससी को बच्चों को ही पढ़ाना है, लेकिन चूंकि ये बुकें जो है सो एनसीईआरटी की बुकें हैं और एनसीईआरटी की बुकें एक ऑथेंटिक बुक है। दूसरा चीज़ ये है कि जो कि एनसीईआरटी की बुकें एनसीईआरटी के जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद है, तो वो बच्चे भी हमसे जुड़ सकते हैं और देख सकते हैं। अदर स्टेट बोर्ड के बच्चे भी हमसे जुड़ सकते हैं और देख सकते हैं। तो हमारा जो चैप्टर का नाम है Indian Constitution and secularism, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब शुरू करते हैं। Chapter 1 जो है आपका Indian constitution and secularism, ठीक है। यह जो है सो आपका पहला चैप्टर है। तो इसमें चूँकि देखिए इसको अगर हिंदी में, चूँकि हम हिंदी वाले बच्चों को भी हम यहाँ पे बताते हैं, तो आपको भारतीय संविधान एवं <clears throat> धर्मनिरपेक्षता, देखिए ये जो है चैप्टर बहुत ही एक्चुअल में एनसीईआरटी की चीज़ें ही, बुकें ही बहुत प्यारा तरीके से एक्सप्लेन किया जाता है, ठीक है। अगर उसको एक बार आप अच्छे से समझ लें तो आपको दिक्कत नहीं जाएगी। तो यहाँ पे अगर कहा जाए कि Indian constitution and secularism की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे दो चीज़ें पढ़ना है आपको। एक तो आपको पढ़ना है आपका क्या, Constitution of India, मतलब पहले आपको यहाँ पढ़ना पड़ेगा Constitution of India, ठीक है। और Constitution of India की एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है आपका secularism, जिसको हम यहाँ पे धर्मनिरपेक्ष बोल रहे हैं। तो देखो secularism जो है आपका, यह एक पॉलिटिकल कंसेप्ट है। यह क्या है, एक पॉलिटिकल कंसेप्ट है। इस पॉलिटिकल कंसेप्ट को भारतीय संविधान में लाया गया है, ठीक है। इसलिए इसको यहाँ पे हम लोग बोल रहे हैं क्या कि Constitution of India और secularism. तो पॉलिटिकल कंसेप्ट है, पहले हमें उसको समझना पड़ेगा कि यह पॉलिटिकल कंसेप्ट कहता क्या है, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो चलिए पहले हम लोग समझते हैं कि secularism का मतलब क्या होता है या secularism क्या है, ठीक है, इसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका <clears throat> secularism या अगर हम कहें कि धर्मनिरपेक्ष, यह क्या चीज़ है, तो secularism या धर्मनिरपेक्ष की बात कहते हैं तो यहाँ दो चीज़ें आती है। एक आता है आपका रिलीजन और दूसरा चीज़ आता है आपका स्टेट।
जिसको हिंदी में हम लोग राज्य बोलते हैं, और यहाँ पे धर्म हो गया। तो आपका एक्चुअल में secularism जो है यह यहाँ के कंसेप्ट नहीं है, यह जैसे आपको फॉरेन या वेस्टर्न कंसेप्ट है, ठीक है। तो एक्चुअल में ये चीज़ों को लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, सबसे पहले समझना पड़ेगा कि आखिर में ऐसा क्यों किया गया। देखिए, secularism का पहले के ज़माने में इंडिया में या विदेश में कहीं पे भी, चूँकि इस टाइप का जब धर्म, इस टाइप का Constitution या कोई बुक नहीं था, कोई नियम नहीं था जिससे समाज या देश को कैसे चलाया जाए, उस टाइम पे जो है सो रिलीजियस लॉ से समाज चलता था, मतलब रिलीजन से समाज चलता था। रिलीजन का आधार फैक्चुअल नहीं था, वहाँ पे सब मनगढ़ंत आधार था। तो इसमें जो समाज आगे था वह अपने हिसाब से नियम बना करके जो नीचे वाले समाज थे उनके साथ में वो शोषण करता था। जब शोषण करता था तो इसका विरोध शुरू हुआ। जब विरोध शुरू हुआ तो कहा गया भाई बाद में जाके वेस्टर्न में जाके ब्रिटेन में जाकर के सबसे पहले ये बात आती है कि भाई रिलीजन को स्टेट से अलग कर दिया जाए, कि स्टेट एक अलग एंटिटी हो गया और रिलीजन एक अलग एंटिटी हो गया। तो यहाँ पे आपका जो स्टेट है और जो रिलीजन है दोनों को सेपरेट कर दिया गया, मतलब कि यह इंडिपेंडेंट काम करेगा या यह स्वतंत्र रूप से अपना काम करेगा और यह भी अपना स्वतंत्र रूप से काम करेगा। ओके, इन दोनों को क्या किया गया, अलग कर दिया गया कि यह अपना स्वतंत्र रूप से काम करेगा, यह अपना स्वतंत्र रूप से काम करेगा और इसके मैटर में यह इंटरफेयर नहीं करेगा और इसके मैटर में यह इंटरफेयर नहीं करेगा। मतलब कि रिलीजन के मैटर में जो है सो रिलीजन के मैटर में स्टेट इंटरफेयर नहीं करेगा और स्टेट के मीटर में मैटर में जो है सो रिलीजन इंटरफेयर नहीं करेगा। इसको कहा जाता है complete separation, that is called the complete separation, या एक तरह से कहा जाए तो पूर्ण जो है सो आपका पृथक्करण, कंप्लीट जो है सो इसको अलगाव कर दिया गया, कंप्लीट अलग कर दिया गया, ठीक है। रिलीजन को स्टेट से कंप्लीट अलग कर दिया गया। तो अब यहाँ पे रिलीजन और स्टेट, स्टेट कोई काम कर रहा है तो रिलीजन हस्तक्षेप नहीं करेगा और रिलीजन कोई काम कर रहा है तो स्टेट हस्तक्षेप नहीं करेगा। मतलब चर्च वहाँ उस टाइम पे या मंदिर या पुजारी जो है सो कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं देगा जिससे स्टेट हर्ट हो रहा है, और स्टेट को ऐसा काम नहीं करेगा जिससे कि पुजारी को हर्ट हो या फिर जो है सो रिलीजियस लोगों को हर्ट हो या उनको तकलीफ हो। अब यहाँ पे आती है कि दो मॉडल ऑफ द secularism है। यहाँ पे अगर हम कहें तो आपको यहाँ पे कितना दिख रहा है उसको हम देख लेते हैं। हाँ ठीक है, there is the two model of the secularism. Okay, हम चलिए हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं कि there is the two model of the secularism. एक होता है आपका कंप्लीट सेपरेशन, ठीक है। एक हो गया आपका कि कंप्लीट पुनः जो है सो एक तरह से अलग कर दिया गया, और दूसरा मॉडल होता है आपका separation with state intervention, separation with state intervention मतलब कि अलगाव तो है, अलगाव तो किया गया है, अलग तो कर दिया गया स्टेट और रिलीजन को, लेकिन जब जरूरत पड़ेगा तो स्टेट धर्म के बातों में इंटरफे-, इंटरवेंशन कर सकता है, रुकावट डाल सकता है। अब देखिए यह कंप्लीट सेपरेशन का मॉडल जो है यह वेस्टर्न कंट्री में चलता है। वेस्टर्न नेशन हम कह रहे हैं, इसका मतलब हो गया यूएसए हो गया, ठीक है। और यहाँ पे हमारा ये इंडिया का जो मॉडल है, इंडिया का मॉडल ये है आपका, यह इंडिया में चलता है। जैसे अभी आपने देखा होगा कि सरकार ने ट्रिपल तलाक को बैन किया है, ठीक है। आपको ट्रिपल तलाक को या कहिए कि आपको तलाक जो है सो तलाक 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 कह के और औरतों को छोड़ देने वाला जो है सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अब इसको बैन कर दिया है। तो हालाँकि यह मैटर तो धार्मिक था, यह तो मुस्लिम से रिलेटेड मैटर था, यह रिलीजियस मैटर था, लेकिन सरकार का या Constitution of India में आप जाइएगा 25 से आठ-, 28 आर्टिकल में जब जाइएगा तो वहाँ पे हमारे संविधान का यह कहना है कि सरकार के पास में अगर सिटीजन के हेल्थ हो गया और सिक्योरिटी हो गया, इस मैटर में और पीस के मैटर में अगर रिलीजन और स्टेट दोनों अगर टकराते हैं, उस केस में स्टेट जो है सो रिलीजन के मैटर में हस्तक्षेप कर सकता है, मतलब रुकावट डाल सकता है। इसी आधार पे तो यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा कि बताइए कि what is the difference between the Indian model of the secularism and western model of secularism. That is the question asked in the UPSC. Okay, that is the mains in paper 2। Okay, sorry, okay, तो यह क्वेश्चन जो पूछा वह कहाँ पूछा, तो यह क्वेश्चन पूछा है आपके मेंस में, यूपीएससी के मेंस में पेपर 2 में यह क्वेश्चन पूछा कि इंड-, भारतीय जो आपका धर्मनिरपेक्ष है और पश्चिमी देशों के धर्मनिरपेक्ष में क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि भारतीय मॉडल में क्या है कि कंप्लीट सेपरेशन नहीं है, मतलब स्टेट जो है वह धर्म के मैटर में इंटरवेंशन कर सकता है, लेकिन वेस्टर्न में कंप्लीट सेपरेशन है, मतलब स्टेट धर्म के मैटर में हस्तक्षेप नहीं करेगा और धर्म जो है सो स्टेट के मैटर में हस्तक्षेप नहीं करेगा। ये हमने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पे पढ़ाया है। अब हम लोग इसके चैप्टर को फॉर्मली स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए हम लोग अब शुरुआत करते हैं अपने चैप्टर की। तो यहाँ पे देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हम जब सी ओ आई लिखेंगे तो आप लोग समझिएगा Constitution of India, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये शॉर्ट फॉर्म में है Constitution of India. तो भारत का संविधान एक कैसा संविधान है, तो लिबरल संविधान है। यह जो है सो आपको स्पेस देता है नेगोशिएशन या बातचीत के लिए, क्योंकि सारा चीज़ डिसाइड होता है आफ्टर टॉक के बाद में, डिबेट के बाद डिसाइड होता है। तो हमारा संविधान जो है सो एक लिबरल संविधान है या लचीला संविधान है। लचीला संविधान अमेंडमेंट में नहीं है, धर्म में, मतलब कि जो है सो यह रेस्पेक्ट करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि Constitution of India जो है सो यहाँ पे रेस्पेक्ट कर रहा है सारे रिलीजन को, लेकिन यहाँ पे जो है सो स्टेट का मतलब भारत का अपना कोई धर्म नहीं है। मतलब जो है सो एक तरह से कहा जाए India is a form of state having their no religion, मतलब भारत एक स्टेट है जिसका अपना कोई रिलीजन नहीं है। India is the form of state that their own having no any religion. Okay, तो ये हमारा जो है सो स्टेट का मॉडल है जिसमें हमारा जो है सो स्टेट का कोई धर्म नहीं है। ओके, उसके बाद में हमने आपको बता दिया है आपको क्या कि secularism में separation of religion and state है। secularism में हमारा जो secularism का मॉडल है, तो secularism में जो है सो आपका separation of religion and state ऐसा क्यों किया गया है, इसके बारे में आपने कभी सोचा है? ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि मेजोरिटी में जो धर्म के लोग हैं वो माइनॉरिटी वाले धर्म के लोग के साथ अत्याचार नहीं करें, क्योंकि जब स्टेट का कोई धर्म ही नहीं है तो स्टेट सारे धर्मों को एक नज़र से देखेगा। अगर मान लीजिए कि स्टेट का हिंदू धर्म अगर हो जाता तो दूसरे धर्म को कोई वैल्यू ही नहीं रह जाती, तो लोगों के साथ क्या होता, मारपीट होने लगता, अव्यवस्था फैल जाती और एक तरह से कहा जाए तो सोशल सिक्योरिटी का इशू खड़ा हो जाता। तो यहाँ पे हम लोग कहेंगे separation of religion and state का मतलब ये हुआ कि हाँ यहाँ पे ऑल रिलीजन जो है सो आपका एक तरह से कहा जाए, और यहाँ पे majority and minority are equal. इसका मतलब ये हुआ कि मेजोरिटी और माइनॉरिटी क्या है, स्टेट के नज़र में जो है सो इक्वल है, क्योंकि अगर कोई बड़ा जनसंख्या में धर्म वाले लोग हैं, कम जनसंख्या में धर्म वाले लोग हैं, उनके साथ में एक तरह से कहा जाए तो डोमिनेट नहीं करें, ठीक है, डोमिनेशन नहीं हो, मतलब एक रिलीजन के लोग दूसरे रिलीजन पे जो है सो डोमिनेट नहीं करें, ठीक है। उसके बाद में एक तरह से कहा जाए तो <clears throat> अब यहाँ पे है कि हमने आपको बता दिया है कि आपको हमने आपको पहले चर्चा किया है कि यहाँ पे आपका कंप्लीट जो है सो सेपरेशन नहीं है, there is no complete separation between the religion and state. इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि there is no complete separation between the religion and state. This is the model of the Indian government और इंडिया मॉडल, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया जो है सो आपको अगर उसको लगता है कि ये इम्पोर्टेंट मैटर है तो इसमें क्या कर सकता है कि <clears throat> जो आपका इंडिया है उसको इंटरफेयर कर सकता है। अब हम लोग थोड़ा सा नेचर देखते हैं कि आपका Indian Constitution का नेचर क्या है।
Indian constitution के नेचर क्या है? तो सबसे पहला ये है कि यह रिटन Constitution है, या हम कहें कि यह जो है सो आपका लिखित Constitution है, लिखा गया है, पेपर पे है, हर एक चीज़ जो है सो यहाँ पे लिख दी गई है ताकि कोई बात नहीं रहे। लेकिन ऐसे यूएसए में भी ऐसे ही लिखित Constitution है, ऑस्ट्रेलिया में भी है, लेकिन यूके में एक ऐसा देश है, यूके, यूनाइटेड किंगडम या ब्रिटेन कहिए, कि नो रिटन Constitution यूके में नहीं है। C O N S T N अगर हम लिख देते हैं तो वह Constitution होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर लिखित है तो इजी टू, देखिए तो यहाँ पे क्या है कि एक तरह से कहा जाए तो इजी टू आपको फाइंड द रूल्स, नियम को जो है सो आसानी से प्राप्त किया जा सकता है, लिखित में है तो, और कोई स्टेट मिस्टेक नहीं करेगा, कोई गवर्नमेंट मिस्टेक नहीं करेगा, जो है सो लोगों के राइट को छीनने का काम यहाँ पे गवर्नमेंट नहीं करेगा। ये जो है सो आपका written nature of the constitution का फ़ायदा यही है कि स्टेट जो है सो लोगों के राइट को नहीं छीन पाएगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्टेट लोगों के राइट को छीन नहीं पाएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है, why does a country need constitution. ये शॉर्ट फॉर्म है, याद रखिएगा आप लोग। ऐसे मतलब हम लोग लिख देते हैं क्योंकि Constitution बार बार लिखना लंबा होता है। तो एक्चुअल में Constitution की ज़रूरत क्यों है, यहाँ पे संविधान की ज़रूरत क्यों भाई, वाई नीड क्यों है? तो देखिए नीड का ये है कि आपको <clears throat> नीड ये है कि आपको एक तरह से कहा जाए तो पीसफुल जो है सो फंक्शन ऑफ स्टेट कर पाए, सिटीजन के राइट को कोई छीन नहीं पाए, और मेजोरिटी पे जो है सो माइनॉरिटी जो है सो डोमिनेट नहीं करे। ये जो है सो आपका नीड है Constitution के लिए कि Constitution अगर ऐसा होगा तो ऐसा नहीं होगा, अदरवाइज। अब यहाँ पे बात आती है कि देखिए ये यूपीएससी का क्वेश्चन आया हुआ है, एक है यह नेशन है, कोई देश है मान लीजिए, ठीक है, और यहाँ पे Constitution है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे कहा गया कि <clears throat> किसी देश में Constitution है, अगर मान लीजिए कि हम यहाँ पे कहते हैं कि यह नेशन में यह जो है सो Constitution है, तो क्या यह डेमोक्रेटिक होगा? अगर मान लीजिए कि हम कहते हैं कि कोई देश में संविधान है उसको चलाने के लिए, तो क्या वह डेमोक्रेटिक होगा? ठीक है, तो यहाँ पे ये डेमोक्रेटिक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि Constitution का बेस के बारे में हमें नहीं पता है कि Constitution का बेस मोनार्की है या डेमोक्रेसी है, क्या पता अपने को नहीं पता है। लेकिन अगर हम कहते हैं कि यह देश जो है सो डेमोक्रेटिक है, जब हम कहते हैं कि हमें पहले बात हमने कहा कि यह नेशन में Constitution है तो डेमोक्रेटिक होगा नहीं होगा नहीं कहा जा सकता है कि डेमो, क्योंकि इस Constitution का बेस हमें नहीं पता है। लेकिन अगर यहाँ पे यह कहा जाता है कि इस नेशन में यह नेशन जो है सो डेमोक्रेटिक है, यह नेशन जो है सो डेमोक्रेटिक है, मतलब क्या है यहाँ पे डेमोक्रेटिक कहने का मतलब है कि रूल ऑफ लॉ, मतलब जो है सो कानून का राज है, तो यह कानून रिटर्न नेचर का होगा, लिखा गया होगा कहीं पे, ठीक है। जब लिखा गया होगा तो यही तो Constitution है। मतलब अगर डेमोक्रेटिक है, वह नेशन डेमोक्रेटिक है, तो वहाँ पे Constitution का होना जरूरी है, क्योंकि यही तो है Constitution. अगर कहता है क्वेश्चन में कि कोई नेशन डेमोक्रेटिक है तो वहाँ पे Constitution का होना जरूरी है। लेकिन अगर यहाँ क्वेश्चन में यह कहता है कि कोई कोई नेशन में Constitution है, लेकिन कोई अगर कोई नेशन में Constitution है, इसका यह मतलब नहीं हुआ कि वहाँ पे डेमोक्रेसी है या नहीं है, नहीं कहा जा सकता। लेकिन अगर किसी नेशन में डेमोक्रेसी है तो वहाँ Constitution का होना जरूरी है, क्योंकि डेमोक्रेसी का base meaning is that there is a rule of law, कानून का राज्य, और वह कानून या तो रिटर्न होगा या अनरिटर्न होगा, देयर इज नो मैटर। लेकिन अगर डेमोक्रेसी, अगर कहा जाए कि डेमोक्रेसी है, it means that rule of law, there having a constitution, it may be possible, but if any nation having the constitution, you can't say that the nation having the democratic और undemocratic, like the Russia and like the China. China having the constitution, but it cannot say that it a democratic country, but India is the democratic country, it means that it having the constitution. Okay, so यहाँ पे इस पॉइंट को आप लोग क्लियर करके रख लीजिएगा। यूपीएससी, स्टेट पीएससी इंटरव्यू में आपसे यह पूछा जाएगा और वहाँ पे आपको दिमाग घुमाने की कोशिश करेगा सब। ओके, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैटर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि देखिए सबसे पहले एम एन रॉय करके थे, ठीक है, ये कम्युनिस्ट थे। इन्होंने कहा कि भारत में, ये 1934 के समथिंग की बात है कि भारत का संविधान जो होगा वह भारतीयों के द्वारा बनेगा। इसका मतलब एक Constitution असेंबली, सी ए कह रहे हैं, मतलब एक Constitution असेंबली होनी चाहिए। इसको इंडोर्स किया इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1936 में, ठीक है, और उसको जो है सो इसको बाद में जाके इसको फाइनली बनाया गया। और हमारा Constitution असेंबली जो बनता है 1946 से लेकर के 1949 तक, ये लोग जो है सो एक रिटर्न, एक लिखित Constitution, एक रिटर्न Constitution यहाँ पे हमको मिलता है। भारत देश को अपना एक लिखित संविधान मिलता है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गया हमारे हिसाब से। अब लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है आपका यह है कि भाई संविधान का पर्पस क्या है, पर्पस ऑफ द Constitution, संविधान का पर्पस क्या है। तो सबसे पहला तो पर्पस यही होगा कि nation having the rule of law हो। दूसरा पर्पस होगा कि यहाँ पे इक्वल राइट की बात की जाती हो, ओके, रूल ऑफ लॉ हो गया, इक्वल राइट हो गया, नो डिस्क्रिमिनेशन हो गया, ओके। तो यहाँ पे जो है सो कानून का राज होना चाहिए, इक्वल राइट होना चाहिए, किसी के प्रति डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में एक तरह से कहा जाए तो यहाँ पे सिटीजन को एस्पायर करता हो, या कहिए कि सिटीजन के नीड्स को पूरा करता हो, ठीक है। उसके बाद में जो लोग हैं उनकी इज्जत सम्मान की रक्षा करे, डिग्निटी को मतलब वो करके रखे, ठीक है। उसके बाद में एक तरह से कहा जाए तो यह एक तरह से कहा जाए Constitution जो है सो एक सेट ऑफ द रूल है, पब्लिक के एस्पिरेशन का जो है सो एक सेट ऑफ रूल है। Constitution जो है सो एक तरह से कहा जाए तो एक सेट ऑफ रूल है और पब्लिक के एस्पिरेशन को फुलफिल करता है। और यहाँ पे दूसरा पॉइंट यह हो गया कि एक तरह से कहा जाए तो सर्वसम्मति से बना हो, ठीक है, या agree of people on constitution of India. तो यहाँ पे जो है आपका पब्लिक जो है सो उसके प्रति एग्री हो, जो भी Constitution बना है उसके प्रति एग्री हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका, आपको पर्पस Constitution का क्या है। नेक्स्ट पॉइंट आपका यहाँ पे यह है कि आपका यहाँ पे बात की गई है नेपाल के बारे में बात की गई है, ठीक है, कि नेपाल में पहले मोनार्की था, फिर बाद में जो है सो डेमोक्रेसी आता है, तो उसके बारे में चर्चा की गई है, तो उसको भी हम लोग देख, देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आपको नेपाल जो है हमारे बाजू में है, मतलब हमारे अगर हम बा-, यहाँ बात करें, ठीक है, तो ये जो है आपका यह नेपाल है, this is the Nepal, okay. तो जो यह नेपाल है यहाँ पे आपको डिमांड जो है आपका <clears throat> adopt करते हैं Constitution आपको 1990 में, ठीक है, लेकिन यह वर्क नहीं करता है। यहाँ पे उन्नीस सौ नब्बे में जो है सो एडॉप्ट किया गया इस Constitution को, लेकिन यह जो है सो पब्लिक के एस्पिरेशन को फुलफिल नहीं करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि मोनार्की था उस टाइम पे, तो फिर जो है सो आपको फिर से यहाँ पे लड़ाई होती है और 2006 में जो संविधान बनता है वह लोगों के हिसाब से बनता है, या हम लोग कह सकते हैं कि fulfil the aspiration of the citizen. और यहाँ पे जो है सो आपको इंड मोनार्की, यहाँ पे जो है सो राजतंत्र, आपको राजतंत्र को ख़त्म करके और यहाँ पे क्या किया जाता है, लोकतंत्र को ले आया जाता है, ठीक है। यहाँ पे end monarchy and establish democracy, okay. So ये जो है सो आपके नेपाल के बारे में दो लाइन है जिसको हमने आपको बता दिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखते हैं आपका कि <clears throat> जो Constitution या संविधान होता है तो जनरली आपका एक तरह से डेमोक्रेसी की अगर हम बात करते हैं, डेमोक्रेसी की अगर हम बात करें तो डेमोक्रेसी दो टाइप का होता है। देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे ब्रिटेन में अगर कहिएगा, आज भी वहाँ महारानी रूल करती है, तो मोनार्की एक्चुअल में head of the state monarchy है, लेकिन इंडिया में हेड ऑफ द स्टेट जो है सो पब्लिक के द्वारा चूज करके आता है। जैसे आपको मुर्मू जी हैं, ठीक है, द्रौपदी मुर्मू जो आपके प्रेसिडेंट बनी है, तो ये कैसे आई हैं, ये चूज करके आई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका <clears throat> डेमोक्रेसी है तो आपका यहाँ पे रिटर्न Constitution है, ठीक है। तो यहाँ पे no misuse power by government, सरकार जो है सो यहाँ पे अपने पावर का दुरुपयोग नहीं कर सकती है। क्यों नहीं कर सकती है? क्योंकि रूल में लिखा गया अगर दुरुपयोग करेगी तो पब्लिक चढ़ बैठेगा, भाई जो तुम कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, यहाँ तो है ही नहीं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, और तो यहाँ पे भारतीय संविधान में <clears throat> जो यहाँ पे पावर दिया गया है इसको कहा जाता है, जो कि फंडामेंटल राइट की हम लोग बात करते हैं कि आपको गवर्नमेंट जो है को रोकने के लिए जो फंडामेंटल राइट दिया गया है, तो यहाँ पे आपको चौदह से लेकर के अठारह तक जो है आपका राइट टू इक्वालिटी है, उसके बाद में जो है सो उन्नीस से लेकर के बाईस तक जो है आपका राइट टू फ्रीडम है। और उसके बाद में तेईस से लेकर के चौबीस तक राइट अगेंस्ट एक्सप्लाइटेशन है। उसके बाद में आपका पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस तक जो है सो right to freedom of religion है। दिख रहा है ना आप लोगों को? ठीक है। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे <clears throat> उनतीस और तीस जो है सो आपका राइट टू माइनॉरिटी ग्रुप्स है। और यहाँ पे बत्तीस में जो है सो आपका रेमेडीज दिया है कि अगर आपका ये राइट कोई छीनता है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाएं या हाई कोर्ट में जा कर के अपील कर सकते हैं। और कोर्ट के पास पावर है कि आर्टिकल 141 के तहत में थोड़ा देख लीजिएगा, रिट्स जारी कर देता है कि भाई क्यों तुमने वायलेट करता है, तुरंत बताओ। तो ये जो है सो आपको संविधान में ये सारी चीज़ें दी गई है जिसको हमने आपको यहाँ पे बताया। तो डेमोक्रेटिक सोसाइटी में जो है सो आपको ये सारी जो है सो आपके नियम लगते हैं या चलते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट बात करेंगे आपका, यहाँ पे बात करेंगे हम लोग डोमिनेशन की बात करेंगे, समझिएगा आप। अब देखिए डोमिनेशन दो तरह से होता है, एक इंटर डोमिनेशन होता है और दूसरा इंटर डोमिनेशन, इंट्रा डोमिनेशन होता है। देखिए इन दोनों के बीच में कुछ बेसिक फ़र्क है जिसको समझना पड़ेगा। तो डोमिनेशन का मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि एक ग्रुप ये है या ये हिंदू है ये मुस्लिम है, तो मुस्लिम वाले जो है सो हिंदू वाले मुस्लिम पर चढ़ जाएं, उनके राइट को छीन लें, तो इसको कहा जाता है कि डोमिनेट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो अब देखिए इंटर डोमिनेशन और इंट्रा डोमिनेशन दो वर्ड है। इंटर डोमिनेशन का मतलब ये है कि दो अलग-अलग रिलीजन के बीच में ये चीज़ें हो रही है, और इंट्रा डोमिनेशन का मतलब ये है कि एक ही रिलीजन में, जैसे हिंदू में एस सी एस टी और जैसे अपर कास्ट और लोअर कास्ट के, तो अपर कास्ट वाले लोअर कास्ट पे चढ़ जाए तो ये इंट्रा डोमिनेशन होता है। और इंटर डोमिनेशन का मतलब क्या हुआ कि हिंदू अलग-अलग दो रिलीजन के बीच में हो रहा है, तो ठीक है, तो hamper the right of the minority group by majority groups. ये चीज़ें क्लियर हो गया कि आपका मेजोरिटी जो है वह माइनॉरिटी के राइट को छीन रहा है। दूसरा यहाँ पे इंट्रा डोमिनेशन में क्या होता है, इन द सेम ग्रुप्स, एक तरह से कहा जाए तो, तो देखिए यहाँ पे क्या है कि यह सेम ग्रुप के लोग जो हैं सो आपका स्ट्रॉन्ग पीपुल जो है सो जो कमज़ोर पीपुल हैं उनके राइट को क्या कर रहे हैं, छीन रहे हैं। और यहाँ पे क्या है, hamper the right of the minority, मतलब minority that is the one group, okay, this is the one group and majority that is the next second group. जैसे हम लोग इसको बोल सकते हैं that is the Hindu and that is the Muslim, okay. तो ये जो है सो आपका डोमिनेशन का आपको एक तरह से कहा जाए तो जो आपके चैप्टर में जो बताया गया है इसमें उसका आधार हमने बता दिया है कि आखिर में ये है क्या, इससे हो क्या रहा है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आपका है यहाँ पे, <clears throat> अब यहाँ पे है कि ये डोमिनेशन जो है आपका, तो हमारे Constitution में इसके अगेंस्ट में रूल बना है। तो अगर कोई अच्छा Constitution है, अगर कोई अच्छा Constitution है तो उसका बाकी अमेंडमेंट तो होगा, लेकिन जो बेसिक structure है ना उसमें कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो आगे हम लोग चल के इसके बारे में काफ़ी डिटेल डिस्कस करना है, एक चैप्टर ही है लक्ष्मीकांत पे बेसिक structure पे, जिसमें हम लोग आगे चल के बात करेंगे, ठीक है। इसमें अभी उतना ज़्यादा लंबा खींचने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, <clears throat> वह है आपका फेडरलिज्म के बारे में। इसको हिंदी में संघवाद कहा जाता है। मतलब क्या होता है, पावर की शेयरिंग होती है बाई हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल। अब ये समझना पड़ेगा, अगर हम कहते हैं कि हॉरिजॉन्टल पावर की शेयरिंग हो रही है तो यह पावर की शेयरिंग कैसे हो रही है, यहाँ पे आपका लेजिस्लेटिव हो गया, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव हो गया और यहाँ पे जुडिशियरी हो गया। ओके, और अगर हम कहते हैं कि आपका वर्टिकल पावर की शेयरिंग है तो इसमें क्या हो गया, सेंटर हो गया, उसके बाद में नीचे उसके स्टेट आएगा और उसके नीचे लोकल बॉडी आएगा। ठीक है, तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकता है आपको what is the vertical and what is the horizontal power sharing. तो संघवाद में, फेडरलिज्म में जो है सो एक्चुअल मेन चीज़ ये है कि पावर का शेयरिंग हो रहा है और पावर का शेयरिंग किया जाता है मतलब किसी रीजन के डिग्निटी को रिकॉग्नाइज करना, मानना, और रीजन के डिग्निटी को मानने का मतलब वहाँ के रहने वाले लोगों की डिग्निटी को मानना, तो रिकॉग्नाइज पीपल डिग्निटी, जो वहाँ के लोग हैं ना उनकी डिग्निटी को यहाँ पे मानना है, ऐसा है इसका मतलब। ठीक है, अब यहाँ पे है आपको <clears throat> कि चलिए हमने मैक्सिमम चीज़ें कवर कर ली है, क्योंकि आपको यहाँ पे रॉ फॉर्म में हर चीज़ को बताया गया है। ठीक है, लेकिन हमने separation of power, legislative activity हमने यहाँ बता ही दिया, उसी में आ जाएगा। और parliamentary form of the government, ठीक है, तो parliamentary form of the government हो गया और स्टेट, हाँ यहाँ पे कुछ कंसेप्ट है जिसको हमें देखना है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, इस चीज़ को समझिएगा। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में दो टाइप के सिस्टम होता है यहाँ पे, एक होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म और दूसरा होता है प्रेसिडेंशियल फॉर्म। तो यहाँ पे आपको डिवीजन ऑफ पावर होता है और यहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर होता है।
जैसे यह इंडिया में चलता है और यहाँ पे यूएसए में चलता है। यहाँ पे आपका हेड ऑफ स्टेट प्रेसिडेंट होता है और हेड ऑफ गवर्नमेंट जो होगा वो प्राइम मिनिस्टर होता है। और यहाँ पे आपका हेड ऑफ स्टेट उसकल to head of government is equal to president. तो यहाँ पे ये जो है सो फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट आपने समझ लिया। और उसके बाद में हम थोड़ा सा यहाँ पे ये आप लोग समझ गए होंगे, आगे हम लोग बढ़ते हैं, लंबा लेक्चर हो गया है, छोटा सा इसमें है, इसको करके हम लोग ख़त्म करते हैं इसको। यहाँ पे एक चीज़ है कि क्या आप कह सकते हैं कि state is equal to government? Okay, state government के इक्वल हो सकता है क्या? तो ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि government is the one part of state. State का एक पार्ट जो है सो सिर्फ गवर्नमेंट है, क्योंकि स्टेट में बहुत सारी चीज़ें आती है, तो गवर्नमेंट जो है सो एक पार्ट है। गवर्नमेंट कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव की हम बात कर रहे हैं, लेकिन स्टेट का फॉर्मेशन जो होता है वह आपको लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी से होता है। ये हॉरिजॉन्टल हो गया, वर्टिकल में भी पावर शेयरिंग है। तो यहाँ पे ये नहीं कह सकते हैं कि state it means that the executive that is the part of the government. तो आप, आपसे कोई पूछता है कि स्टेट और गवर्नमेंट एक ही है क्या, तो नहीं है भाई, क्योंकि स्टेट में बहुत सारी चीज़ें आती है और government is the part of the state, ठीक है, जो रूल और लॉ को मेंटेन करने की कोशिश करता है। सिंपल सी बात है, इसमें कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो अगर कन्फ्यूजन रहेगा इसमें तो आपका क्या हो जाएगा, आप चले जाएंगे काम से। और आपका यहाँ पे एक वर्ड है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम आपको चूँकि हो सकता है कि एग्जाम में पूछ दे तो बच्चे कन्फ्यूज हो जाएंगे कि यह क्या पूछ रहा है। यह है आपका G H E double T O I S A T I O N. इसका प्रोनाउंसिएशन भी बहुत खतरनाक हो गया, क्या बोलेंगे हम लोग इसे, क्या पढ़ेंगे, गेटो, गेटोइस, गेटोइसेशन। इसको थोड़ा आप लोग देख के कमेंट कीजिएगा क्या पढ़ा जाएगा। यहाँ पे है कि आपका मेजोरिटी ग्रुप जो है सो माइनॉरिटी ग्रुप एक तरह से कहा जाए, <clears throat> majority group dominant particular area में, इन Majority group is dominant in the particular area में, ठीक है। तो यहाँ पे एक फियर भी डेवलप होता है, ठीक है, जो माइनॉरिटी है, फियर डेवलप इन माइनॉरिटी। तो माइनॉरिटी को जो है सो एक डर सताने लगता है, क्योंकि मेजोरिटी में सभी लोग हैं तो कोई उसकी बात नहीं सुनेगा, तो एक डर सताने लगता है। दैट इज़ द, क्या कहा जाएगा इसको, गेटो इज, गेटोइजेशन, ठीक है। चलिए, तो इस सेशन में इतना ही है। जय हिंद, जय भारत।